नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं फिर वापस आ गया हूं आपके सामने एक नई यूट्यूब वीडियो के साथ। गाइस, अगर आप वीडियो का मेन हिस्सा देखना चाहते हैं तो वीडियो को थोड़ा सा स्किप करके आगे बढ़ाएं और सीधे वीडियो की मेन भाग पर पहुंचें। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रहेगी रिक्वेस्ट, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके मेरे आने वाली वीडियोज़ की। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के पहले वीडियो को देखते हैं, फिर करते हैं वीडियो के बारे में अंतिम भाग में।
अब अमेरिका के जो इंटरेस्ट है वो उसमें पाकिस्तान को कैसे यूज़ करना चाहता है, तो उसके लिए कहीं दबाव किस तरीके से वो डाल रहा है। जी हिलाली साहब, पहले आपकी तरफ आते हुए, क्या सर कब निकलेंगे हम ग्रे लिस्ट से?
देखिए, ये ग्रे लिस्ट से किसी को सूट नहीं करता है कि हम हमें निकालें, ना अमेरिका को ना हिंदुस्तान को। वो चाहते हैं कि हमारे पे प्रेशर रहें, वो चाहते हैं कि जब तक ये अफ़गानिस्तान का मसला ये ठीक ना हो उस वक्त तक वो हमें हमारे सर के ऊपर वो तलवार लटकाएं जो ब्लैक लिस्ट का होता है। अब ये जो हुआ है अटैक लाहौर में, जौहर टाउन में, इसकी टाइमिंग देखें, एक दिन पहले, इस जजमेंट से एक दिन पहले, और किधर हुआ है? हाफिज सईद के घर के बाहर। ना अब हाफिज सईद जो हमारे कोर्ट्स ने कहा है कि वो आज़ाद हो सकता है, उसको रिहा करो, हमने उसको फिर अरेस्ट किया हुआ है अमेरिका को बेसिकली खुश करने के लिए, मगर हमारे कोर्ट्स ने तो कहा है कि उसके ख़िलाफ़ जो केसेस हैं डज नॉट एंटाइटल हिम कि उसको आप जेल में रखें, तो वो घर पे रह रहा है। अब उसके घर को इन्होंने जाके अटैक किया है, तो किसने किया है भाई? हमारे एक दो साल का लड़का आपको बता देगा कि या अमेरिका होगा या हिंदुस्तान होगा या उनके, वो तो खैर दोनों नहीं, हमारे प्रॉक्सीज होंगे उनके पाकिस्तान में। और वही हुआ, नतीजा वही हुआ, अटैक हुआ, हाईलाइट हुआ कि हफीज़ सईद और और लोग जिनको ये कहते हैं लश्कर तैयबा के, लश्कर जे मोहम्मद के, मोहम्मद, तो कहने की बात सिर्फ ये है कि ये तो ऑब्वियसली ए प्रीटेक्स्ट है और उन्होंने इसको इस्तेमाल करके हमें छः सात महीने और रख लिया लिस्ट पे, छः और हमें चीज़ें दे दिए, कहें कि इनके पीछे जाओ तुम लोग, बताओ ये क्या कर सकते हैं। सो इट वाज ऑब्वियस कि ये होने वाला था। अटैक के पहले ही सबने कह, अटैक के बाद तो सबने कह दिया था कि ये होने वाला है और वही हुआ।
ठीक है इमरान साहब, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? क्या वाकई ये सिर्फ सियासी फैसला है?
मेरा ख्याल नहीं, मेरी बात सुने, मैं समझता हूँ ज़ाती तौर पे कि बिल्कुल इस फैसले के पीछे अमेरिका भी है, इंडिया भी है, लेकिन हिलाली साहब की इस बात से मैं मुत्तफिक नहीं हूँ कि कल वाले बम धमाके की वजह से ये हुआ। उसकी बुनियादी वजह ये है कि फैटफ के जो ये फैसले होते हैं ना, एक रात में नहीं होते, ये उन्होंने फैसले किए होते हैं।
पूरी जायजा रिपोर्ट होती है उनकी।
हाँ जी, ये अब दूसरी आपको बात बताऊं कि ये कल ये जो आज हुआ है पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखने का फैसला, ये हुआ कैसे?
इसमें सबसे ज़्यादा ज़ोर किसने दिया? तो आप देखें कि फ्रांस था इस दफ़ा मेज़बान मुल्क। फ्रांस ने यह कहा कि जी इनको अभी रखा जाए और यूरोप के दूसरे ममालिक ने भी उसकी तायीद की और उन्होंने कहा हाँ जी बिल्कुल इनको अभी ग्रे लिस्ट में रखा जाए। अब फ्रांस क्या है? आप देखें कि फ्रांस के साथ आपके ताल्लुकात सफारती लेवल पे किस तरह के हैं।
हम्म।
दो दो हज़ार बीस से आपने वहाँ पे मुस्तकिल को अपना सफ़ीर भी मुकर्रर नहीं किया। India के साथ उसके मामला बड़े करीबी हैं। India ने फ्रांस को भी इस्तेमाल किया और यूरोप को भी। और सबसे बढ़ के ये कि अफ़गानिस्तान की जो सूरत हाल है उसमें अमेरिका आप पे, हमने तो इस प्रोग्राम में आपको याद होगा पहले भी ये जिक्र किया था और पहले भी कहा था कि अमेरिका आप पे फैटफ की तलवार भी लटकाएगा, आईएमएफ के ज़रिए भी आपको तंग करेगा, वर्ल्ड बैंक को भी इस्तेमाल किया जाएगा और जितने मालियाती इदारे हैं सबको करके तो आपको वो घुटनों पे लाने की कोशिश करेगा।
हम्म। हम्म। शिकंजे में जकड़ेगा।
देखिए, माफ़ करिए,
जी हिलाली साहब।
देखिए मैं माफ़ करिए आपको मैं काट रहा हूँ, मगर मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि जो हम लोगों ने स्टेटमेंट्स मैक्रों के ख़िलाफ़ दिया है और फ्रांस के ख़िलाफ़ दिया है वो बहुत कम है। जिस किस्म का इस्लामोफोबिया मैक्रों ने और फ्रांस ने डिस्प्ले किया है मुसलमानों के ख़िलाफ़, मेरे ख़्याल में हम तो बड़े मॉडरेटली उनको एड्रेस किया है।
नहीं तो मैंने तो ये नहीं कहा हिलाली साहब।
मैं तो हैरान हूँ कि
नहीं नहीं, वो ये नहीं कह रही हूँ।
नहीं एक सेकंड, एक सेकंड हिलाली साहब, मैं तो नहीं ये कह रहा कि हमने,
हम्म।
मैं आपको ये कह रहा हूँ कि आप ऐसे कह रहे हैं कि ये हमारा कसूर है, आप ऐसे कह रहे हैं कि हमने जो कहा, कहा है इसलिए फ्रांस हमारे से नाराज है।
हाँ जी नहीं मैंने तो नहीं ये कहा। हिलाली साहब आप क्यों ये समझ नहीं हिलाली साहब आप हिलाली साहब आप क्यों अखज़ कर लेते हैं कि जो चीज़ आप जिससे मुत्तफिक नहीं होते वो गलत हो जाती है?
बिल्कुल नाराज है।
आप दूसरे की राय को भी सुना तो करें।
नहीं तो आपने ये कहा है कि हमने उन उनके साथ क्या किया।
सर सुने, मैंने ये कहा है, नहीं मैंने तो ये नहीं मैंने तो नहीं ये कहा कि हमने उनके साथ क्या किया है। मैंने तो ये कहा है कि पाकिस्तान के और उनके ताल्लुकात बहुत अच्छे नहीं हैं, तो ये आप भी मान रहे हैं अच्छे नहीं हैं।
हम्म। हम्म।
गुजारिश ये है कि हाँ
उसकी वजूहात पे तो
नहीं तो अच्छे
हाँ
उन्होंने
नहीं है कि
हाँ
बात ही नहीं की ना।
मतलब ऐसे है कि नहीं अच्छे नहीं है तो इसके माने वो ऐसी चीज करनी चाहिए उनको।
नहीं
नहीं, मैं तो बिल्कुल,
कि माने
करनी चाहिए बिल्कुल।
मैं तो हिलाली साहब, हिलाली साहब, हिलाली साहब, हिलाली साहब,
एक गलत फैसला करनी चाहिए, ना इंसाफी करने चाहिए इसलिए कि हमारे ताल्लुकात उनसे अच्छे नहीं है। भाई कमाल है यार।
वो सिर्फ ये बता रहे हैं कि उन्होंने वोट क्यों नहीं पाकिस्तान के हक में दिया, वो यही बता रहे हैं।
हिलाली साहब कमाल, हिलाली साहब गुजारिश सुने, मैं ये कह रहा हूं कि फरां
हम्म।
नहीं तो ठीक से बताएं ना, महसूस तो ऐसा होता है कि हमारा कसूर है।
चलिए आपने क्लियर कर दिया ना।
हिलाली साहब एक सेकंड समीना, हिलाली साहब आप क्यों ये समझते हैं कि जो आप महसूस करते हैं वही सच है? खुदा का वास्ता है दूसरों की राय को भी सुने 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 सर सुने, तो हाँ जी आप जरूर करें।
नहीं, मैं जो महसूस करता हूं इसीलिए मैं बात कर सकता हूं ना, जो आप महसूस करते हैं तो मैं नहीं डिफेंड कर सकता ना यार।
मैंने सर मेरी गुजारिश ये है, मैं सर हाँ तो मेरा फर्ज ये तो नहीं है कि मैं सिर्फ वो बात करूं जो आप महसूस कर सके।
मैं मैं हूं, आप आप हैं।
मैं तो बाईस करोड़, हाँ जी सुने, मैं हाँ जी तो फिर आप मेरी मेरी गुजारिश सुने ना, मैं ये कह रहा हूँ सर।
कौन कहता है? मैं नहीं कहता हूं कि आपका फर्ज है, आप कहें, आप मगर ठीक तरीके से एक्सप्लेन करें।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है समाप्त, आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपने देखा पाकिस्तानी मीडिया में बात हो रही है, पाकिस्तान जब से ग्रे लिस्ट हुआ है तो पाकिस्तान में एक अजीब सा माहौल बना हुआ है। इस बीच जफर हिलाली अपने साथी एंकर के साथ भिड़ गए और इस बात को लेकर भिड़ गए कि ये जो ग्रे लिस्ट हुए हैं ये हाफिज़ सईद की वजह से हुए हैं या किसी और की वजह से हुए हैं। दोस्तों आपको बता दें कि पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में पिछले चार साल से लगातार बना हुआ है और ग्रे लिस्ट में होने के कारण हर साल पाकिस्तान को दस बिलियन डॉलर का नुकसान होता है। मतलब किसी भी तरीके से हो सकता है, ये हो सकता है जो विदेशी कंपनियां पाकिस्तान में निवेश करना चाह रही हैं वो है, या जो ट्रांजैक्शन होते हैं वो है, और बहुत सारे मतलब एक्स्ट्रा टैक्सेस देने पड़ते हैं पाकिस्तानियों को उस वजह से। तो पाकिस्तान को ये नुकसान लगातार पिछले चार सालों से भरना पड़ रहा है। लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आता F A T F, F A T F को आप बता दें कि एफ ए टी एफ का फुल फॉर्म होता है financial action task force. Financial action task force का मेन दो दो तरीके की लिस्ट होती है, एक होती है ब्लैक लिस्ट, एक होती है ग्रे लिस्ट। पाकिस्तान पिछले चार साल से ग्रे लिस्ट में है। या तो पाकिस्तान को इन दोनों लिस्ट से बाहर हो जाना चाहिए और नहीं तो फिर पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट होना चाहिए। ये कैसा सिस्टम है कि लगातार चार साल से आप एक ही कंडीशन में स्टेबल हैं। ये तो सीरियसली अगर आप किसी एक देश को एक मौका दें, दो मौका दें, तीन मौके दें, चौथा मौका दे दिया कंटिन्यू, और अगले साल अब इसका फैसला होगा जून में, पाकिस्तान इससे निकलेगा या नहीं निकलेगा। तो पाकिस्तान को इससे या तो ब्लैक लिस्ट होना चाहिए था या तो सीधा इससे बाहर होना चाहिए था। तो ये मुझे एफ ए टी एफ का सिस्टम समझ में नहीं आया। यहाँ पर पाकिस्तानी बोल रहे हैं कि ये अमेरिका और इंडिया के प्रेशर पर हुआ है। हालांकि मुझे नहीं लगता इंडिया अमेरिका का, अमेरिका का हो सकता है, इंडिया का प्रेशर तो ऑब्वियसली इंडिया तो चाहेगा पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट हो, ग्रे लिस्ट भी ना हो। तो अब देखते हैं दोस्तों आने वाले समय में सिचुएशन बनती क्या है। अभी तो फ़िलहाल ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान अब एक साल के लिए ग्रे लिस्ट रहेगा और पाकिस्तान को इस साल मतलब इस साल भी टेन बिलियन डॉलर का नुकसान होगा। जफर हिलाली, आप जानते हैं जफर हिलाली एक ऐसा मतलब पर्सन है जो इंडिया को लेकर काफ़ी हेट रखता है और इस तरीके की बातें करता है। ये स्पेशली इंडिया को नहीं, हिंदू हिंदू वर्ड यूज़ करके टारगेट करता है। तो आप समझ जाइए ये कैसा बंदा है। तो इसको थोड़ा सा ऐसा फ्रस्ट्रेट देखकर काफ़ी मज़ा आता है। तो दोस्तों आप अपने comment सेक्शन में विचार रख सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और इस वीडियो को देखकर आप मतलब क्या और चाहते हैं कि इस वीडियो में और सुधार हो। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद।